अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. मेरा नाम नाज़िया है और मैं कोशिश कर रही हूँ हफ्ते में एक बार वीडियोस डालने की। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel, और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो thank you so much, I really really appreciate it. आज का जो वीडियो है वो है on a very important cream retinol. Retinol मुझे बहुत दिनों से ट्राई करना था। रेटिनॉल जो है वो anti ageing anti ageing cream और लोशन है। एंड रेटिनॉल होता है एक्चुअली विटामिन ए जो आप यूज़ करते हैं, और ये मेच्योर स्किन के लिए होता है। अगर आप 35 से अबव हैं तो आप इसको यूज़ कीजिए, और ये आपकी एजिंग, फाइन लाइन, रिंकल्स को हटाता है। मगर ये एकदम से नहीं करेगा, धीरे धीरे आपको यूज़ करना है और आ, कुछ दिनों के बाद ये आपके रिंकल्स को आ, और आपकी एजिंग जो है, डार्क डार्क स्पॉट अगर हो गए हैं, और अगर समटाइम्स क्या होता है, मेरे साथ ये हो रहा था कि मुझे पोर्स बड़े हो जाते हैं आपके थोड़े से, और आपकी लाइंस, फाइन लाइंस आना शुरू हो जाती हैं, तो इसके लिए आप पहले से ही यूज़ करना शुरू कर दीजिए ये चीज़ें, तो आपकी स्किन थोड़ी इम्प्रूव हो जाएगी और आपको एजिंग इतनी जल्दी चेहरे पे नहीं दिखेगी। तो मुझे बहुत दिनों से ये ट्राई करना था। खैर तो मैंने आ, मेरा जो ब्रांड मुझे पसंद है ओले, उसका मैंने ख़रीदा था मेरी बर्थडे पे, ख़ुद को ही मैंने गिफ्ट किया ये वाला चीज़। मेरी सबसे बड़ी गलती ये होगी कि मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा पढ़ा नहीं, रिसर्च नहीं किया। मुझे लगा कि ये एनी अदर क्रीम जैसे ओले के क्रीम होते हैं, मैं ये यूज़ कर लूँगी और anti ageing Olay seven effect anti ageing की तरह होगा वो मैं यूज़ करूँगी, it will be fine. But <laughs> इसको यूज़ करने से पहले आपको रिसर्च कर लेना चाहिए, आपकी स्किन टाइप आपको पता होना चाहिए, और इसको अमाउंट बहुत कम यूज़ करना है। इसके चार डिग्रीज होती हैं, मतलब चार अलग अलग वेरिएशन होते हैं, सबसे कम, ज़्यादा, मीडियम एंड सबसे ज़्यादा, इस तरह से होते हैं इसके अलग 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 वेरिएशंस। तो ये जो मेरे पास है वो सेकंड सेकंड वेरिएशन है, थोड़ा सा little bit more than mild. तो ये है रेटिनॉल, ओले का रेटिनॉल 24 नाइट सीरम। अब ये नाइट सीरम इसलिए है कि इसको सिर्फ रात में ही यूज़ करना चाहिए, दिन में सूरज की रोशनी से ये इसका इफेक्ट कम कर देता है, तो इसको यूज़ मत कीजिए बेस्ट इफेक्ट्स के लिए। और शुरू शुरू में अगर आप बिगनर्स हैं तो शुरू के लिए आप सिर्फ इसको रात में यूज़ कीजिए दिन में मत यूज़ कीजिए। तो मैंने इसको रात में यूज़ करना शुरू किया था, ओके। और इसको मैंने क्या किया, अब I thought कि पहले तो मैंने जब ये लिया तो मुझे इसका पैकेजिंग समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसको यूज़ कैसे करूँ, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस तरह का पैकेजिंग था और ये इस तरह का इसके ऊपर ये देखिए, अगर आप अगर इसको टर्न करेंगे तो ये अप एंड डाउन होता है, नॉब ऑन टॉप। तो मैं कंफ्यूज होगी कि ये यहाँ से कहीं से निकलना है या मैं इसको ऐसे प्रेस करूँ तो वो निकलेगा, किस तरह से होगा, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था। और फिर ये इस तरह से पूरी तरह से खुलता भी है, ठीक है, ये देखिए। एंड then आप ये ऊपर का प्रेस करो तो ये पूरी तरह से मट इसका निकल जाता है इसके अंदर से। और इसी तरह आप इसके अंदर भरेंगे तो इसमें ये आ भी जाएगा, ठीक है। तो इसका सबसे बड़ा जो पॉइंट था वो ये है कि इसको इस तरह से बंद रखना है, ठीक है। और इसको खोलने खोलेंगे आप तो ये खुद ब खुद इस तरह से आ जाएगा बाहर, ठीक है। तो आपको इसको एक बार एक बार पुश करना है, that's it. And then पूरा इसको खोल के जो भी आएगा वो अमाउंट आपको चेहरे पे यूज करना है, ठीक है। मगर <clears throat> बिगनर्स के लिए आप इसको फुल सिरिंज मत यूज कीजिए, आपको यूज करना है सिर्फ little bit like this much, बस इतना ही आपको हाफ अ सिरिंज आपको यूज करना है, पी साइज के इतना इतना आपको लेना है। ये देखिए कितना लिक्विड है, ठीक है। एंड आपको आपके चेहरे पे इस तरह से लगा लेना है, under eye, okay, around wherever you see wrinkles. ये देखिए कितना कम है, आपको ऐसा लगेगा कि मुझे ऐसा लग रहा था कि ओ my God ये इतना सा है, ये मुझे कैसे how I will be able to take, you know, ये मेरी स्किन पे कैसे लगेगा पूरी तरह से, मगर ये इतना ही काफ़ी है। ये देखिए इमीडिएटली ये पूरा सोक हो गया मेरी स्किन में, दैट्स ऑल। लिप्स पे मत लगाइए, आपके ऊपर यहाँ मत लगाइए, ठीक है, आपके फोरहेड पे लगाइए, अराउंड अंडर आई ऊपर देखते हुए, be very careful, and around your chin, अगर चिन लगाना है तो around your cheek and around your nose मैं लगाती हूँ, एंड लाइक that. आपको नेक पे लगाना है तो लगा सकते हैं, बस इसी तरह इसको लगाना है, इसको ज़्यादा लगाना नहीं है, यही आपके लिए काफ़ी है। और बस ये लगाइए और आप सो जाइए। दूसरी बात, आप इसको अगर ये मेरे लिए ये भी काफ़ी है, ये मेरी स्किन पे स्ट्रांग हो रहा था। अब मैंने पहली बार यूज़ करी थी, अब मुझे लगा मैं इतना सा यूज़ कर रही थी, एक दो दिन में मेरी स्किन का रिजल्ट मुझे अच्छा आया। अगर आप देख सकते हैं, ये देखिए मैंने कुछ नहीं लगाया है, मैंने सिर्फ लिपस्टिक और काजल लगाया है, मैंने कोई हाइलाइटर नहीं लगाया। अगर आप देखेंगे तो मेरी नोज़ और मेरी चिन और मेरा मेरी स्किन is शाइनिंग। तो मेरी स्किन काफ़ी अच्छी हो गई, सॉफ्ट हो गई and I started feeling better. मेरी स्किन मुझे अच्छे लगने लगी, ऐसे ओके this is working. तो मैंने नेक्स्ट डे क्या किया, उसको पूरा सिरिंज ले लिया एक पूरा और खूब सारा हाथ में लगा के और पूरे चेहरे पे लगा दिया। मैं बोली अच्छा ठीक है, ये ज़्यादा लगाओगे तो और अच्छा हो जाएगा। नहीं, नेक्स्ट डे से मेरी स्किन एकदम ड्राई होके पील ऑफ होने लगी, लाइक लिटरली पूरी इस तरह से पील ऑफ हो रही थी वो। मुझे ड्राई पैचेस होने लगे सब तरफ और उसका ही रिजल्ट ये देखिए, ये अगर आप देखेंगे जैसे स्किन जलती है उस तरह से मेरी स्किन जलने लगी है। देखिए मेरी नोज़ के पास और मेरे चिन के पास और मेरे फोरहेड पे, ये देखिए मेरी स्किन कभी इस तरह की नहीं हुई जिस तरह की अभी है। ये देखिए अराउंड my nose also, और वो एकदम ड्राई होके वो पील ऑफ होने लगी। मैं मुझे क्या लगा कि ठीक है ये जो रेटिनॉल है it's like मेरी जो स्किन का फर्स्ट लेयर है उसको निकाल रहा है, it's making it much better, बहुत अच्छा कर रहा है, वेरी गुड। तो मैंने स्क्रब किया मेरे चेहरे पे और वापस दूसरे दिन उतना ही लगा लिया। थर्ड डे तक मेरी स्किन बहुत ख़राब हो गई पूरा, मतलब ये इतना पूरा रेड और नोज पूरी रेड, फोरहेड रेड। फिर मुझे लगा कि नहीं मैं कुछ तो गलत कर रही हूँ, मुझे देखना चाहिए। फिर मैंने पढ़ा उसके बारे में, वीडियोस देखे, फिर मुझे पता चला कि ये जो है ज़्यादा अमाउंट में नहीं लगाना है, जितना मैंने आपको बताया है उतना ही अमाउंट आपको यूज़ करना है, पूरी सिरिंज भर के आपको नहीं लगाना है। अगर इतना भी फॉर my skin ये इतना पी साइज जो मैंने लिया था वो भी काफ़ी है। मैं इसको क्या करूँगी, दूसरे क्रीम्स में मिला के पहले ये लगा लूँगी और इसके ऊपर दूसरा क्रीम लगाऊंगी, या कोई भी क्रीम पहले लगा लूँगी और फिर ये लगाऊंगी रात में सोते वक्त, नाइट क्रीम, ठीक है। तो प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, मगर इसको यूज़ करने का तरीका आपको आना चाहिए। आपको पहले पहले एकदम कम से शुरू कीजिए, एक एक पी साइज ही, ऐसे भी पी साइज ही लगाना है, पी साइज से भी कम लीजिए, थोड़ा सा लीजिए, आपके प्रॉब्लमेटिक एरिया पे लगाइए। उसके बाद आप उसके ऊपर मॉइस्चराइज़र या उसके पहले कोई भी दूसरा मॉइस्चराइज़र लगाइए, फिर इसको यूज़ कीजिए। शुरू में तो आप ऐसे ही करिए, मेरा एडवाइस तो यही होगा कि शुरुआत में आप इसको as it is direct skin पे मत लगाइए, पहले एक मॉइस्चराइज़र लगाइए, उसके ऊपर ये लगाइए, फिर धीरे धीरे ग्रेजुअली आप जाइए। और वो भी आप क्या कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, लाइक हफ्ते में आप दो रात को लगा सकते हैं या हफ्ते में फिर धीरे धीरे तीन रातों को लगाइए। आपकी स्किन को सूट होने दीजिए ये, फिर उसके हिसाब से आप इसको इम्प्रूव करिए और बढ़ाइए इसकी, इसका यूजेज। मैंने जो गलती की थी प्लीज़ वो गलती ना कीजिए <laughs> मत कीजिए, क्योंकि स्किन बहुत ख़राब हो जाती है। आप देखिए मेरी स्किन और वो जो शेड हो रही थी, ओ my God, मैं इतना घबरा गई, मुझे लगा मैंने कुछ तो गलत कर दिया। फिर मैंने सोचा मैं क्या कर रही हूँ, मेरी स्किन को क्यों क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। Then I realise कि I am using this product और फिर मेरी स्किन पे ऐसा हुआ है। तो मैंने पहले उसको यूज़ करना बंद किया, फिर मैंने सोचा कि मैं कैसे अब अब मैंने इतना इन्वेस्टमेंट कर दिया है और इसका इतने अच्छे रिजल्ट इतने सारे लोगों को आ रहा है तो मुझे क्यों नहीं आ रहा है। फिर मैंने इसके ऊपर रिसर्च की, पढ़ा, प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, अमेजिंग प्रोडक्ट एक्चुअली। तो मैंने जब से इसको सही से यूज़ करना शुरू किया है, जब से मेरी स्किन थोड़ी सी अच्छी हो गई है। ये देखिए मेरी स्किन में ये शाइन नहीं थी, I am shining now because of that, but please don't be greedy. धीरे धीरे यूज़ कीजिए। पहले इसको कोई क्रीम के साथ यूज़ कीजिए, हफ्ते में दो बार यूज़ कीजिए, दो रातों को यूज़ कीजिए, फिर तीन कीजिए, फिर धीरे धीरे क्रीम के बिना यूज़ कीजिए या ऑलवेज क्रीम के साथ यूज़ कीजिए। पर साइज़ आप क्वांटिटी जो हम आप यूज़ करोगे, नो मैटर कितने साल तक आप यूज़ करते हो, पी साइज़ ही यूज़ करना है। इसको ज़्यादा यूसेज में नहीं लीजिए, थोड़ा थोड़ा पर कंसिस्टेंसी रखिए, हमेशा यूज़ कीजिए तो आपकी skin will be very good and आपके रिंकल्स और आपके चेहरे पे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। एक्चुअली uh, मेरी जो आँखों का जो डिस्कलरेशन था थोड़ा चेहरे का ऊपर, मतलब आ, वो उसने अच्छा किया है, थोड़ा ब्राइटनेस मेरी स्किन पे आई है और थोड़ा सा चमक आई है। तो जो भी मैंने यूज़ किया जैसे भी, मगर अब मैं इंशाल्लाह इसको सही तरीके से यूज़ करूँगी और इसका रिव्यू भी आपको मैं और दूंगी इंशाल्लाह। सो रेटिनॉल, इसकी प्राइस और all that I have already given in previous videos, तो आप उसमें देख सकते हैं। फिर भी मैं I think it is somewhere eleven twelve hundred. तो रेटिनॉल बहुत अच्छा है, please use it carefully and with cautious. Thank you so much. I hope this video help you and जो मेरे जैसे थे जिन्होंने मुश्किलें गलतियां की हैं उनके लिए ये हेल्पफुल रहेगा। तो that's it for me today. अगर इससे रिलेटेड कोई भी आपके पास क्वेश्चन है मुझे बताइए and comment below, share and let me know how you like my videos. Take care, अल्लाह हाफिज़।